यारा मेरे यारा मेरे यारा मेरे यारा मेरे यारा मेरे यारा मेरे या ओ भाई साब क्या यार दादजी के समाने की किताब पढ़ रहे हो ये सब छोड़ो और ये सुनो मेरे यार एक मिनिट एक मिनिट वैसे आप लोग जा का रहे हैं Mumbai to Junagad Junagad का वीजा है आप लोगों के पास वीजा, कौन सी तुने में जी रहे हो ब्रो सुन ब्रो, इंडिया में अंदर अंदर घुमने के लिए कोई वीजा की जरूत नहीं होती जुरुरत पड़ती है, वैसे आप लोग कोई लीगल इमिगरेंट्स तो नहीं हो पासपर्ट दिखाओ आपने, परना पुलिस को बुलाँ पुलिस, ओ, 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 रुगजा, बादवी, तेरा पासपर्ट के दर है सर्दार पटेल जी, ये नहीं होते न, तो आज इंडिया छोटे-छोटे 562 देशों में बटा होता और हर देश में जाने के लिए आपको वीजा लगवाना पड़ता कैसे? जब भारत आजाद हुआ था न, तो 562 प्रिंसली स्टेट्स में डिवाइड़ था किसी को अलग देश बनाना था, तो किसी को पाकिस्तान के साथ जाना था जरा सोचो, अगर आज हमारे देश के बीचों बीच, पाकिस्तान का जंडा फेराय जा रहा होता तो पर अपना बंदा भी सक्त था, देश को युनाइट करके ही माना वो अरे छोड़िये भाई, सरदार ने हमें एक किया, हमने उन्हें क्या दिया? अब तक तो नहीं दिया, पर अब दे रहे हैं, दुनिया का सबसे उंचा स्टाचू, स्टाचू आफ यूनिटी स्टाचू आफ यूनिटी, गुजरात में बनी, विश्व की सबसे उंची प्रतिमा की नीव रखी थी नरेंद्र मोदी जी ने 31 अक्तूबर 2013 हमें और इसका लोकारपन होगा 31 अक्तूबर 2018 को सरदार सरोवल डैम गुजरात से भारत का टूरिजम बढ़ेगा, देश और दुनिया में भारत की शान बढ़ेगी और हमारे महान सरदार आने वाली पीडियों को ऐसे ही प्रेरित करते रहेंगे स्टाच्यू ओव युनिटि अखंड भारत के प्रनेता को राष्ट्र की सर्वश्रेष्ट श्रद्धान जली